क्या आप जानते हैं रुद्रक्ष धारन करने के अलग-अलग और अनेकों प्रकार के फायदे होते हैं लेकिन रुद्रक्ष अगर राशी के अनुसार धारन किया जाए तो उसका विसेसलाव आपको प्राप्त होता है तो इसी प्रकार जोतिस आचार्य पंडित मंकट पैठक से जानिये कि किस रासी के अनुसार कौन सा रुद्राक्ष धारन करने से व्यक्ति को सफलता एवं दुख संकटों से मुक्ति मिलती है तो मेस रासी के जातकों के लिए तीन मुखी और गोरी शंकर रुद्राक्ष धारन करना स्वब होता है बिस रासी के जातकों को छे मुखी और दस मुखी रुद्राक्ष धारन करना चाहिए मिसल रासी के जातकों को 4 मुखी और 11 मुखी रुद्राक्ष को धारन करना चाहिए करक रासी के जातकों को भी 4 मुखी या गोरी शंकर रुद्राक्ष को धारन करना चाहिए सिम्म रासी के जातकों को 5 मुखी रुद्राक्ष और 12 मुखी रुद्राक्ष को धारन करना चाहिए कन्या रासी के जातकों को 6 मुखी रुद्राक्ष या गोरी शंकर रुद्राक्ष को धारन करना चाहिए तुला रासी के जातकों को साथ मुखी रुद्राक्ष और गणेस रुद्राक्ष धारन कर सकते हैं दश्चिक रासी के जातकों को आठ मुखी रुद्राक्ष या तेरा मुखी रुद्राक्ष धारन करना चाहिए धनू रासी के जातक नौ मुखी रुद्राक्ष या एक मुखी रुद्राक्ष को धारन करें मकर रासी के जातक दस मुखी या तेरा मुखी रुद्राक्ष को धारन करें कुम्ब रासी के जातक साथ मुखी रुद्राक्ष को धारन करें या नो मुखी रुद्राक्ष को धारण करें और मीन रासी के जाज़कों को एग मुखी या बारह मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए ऐसा करने से रासी अनुसार उनको नवग्रह शुवफल प्रदान करते हैं